हम दर्शकों को सूचित करना चाहते हैं कि ये वीडियो आपको विचलित कर सकता है हमारा मकसद किसी की भावनाओं को ठेस पहुचाना या आहत करना नहीं है हम सिर्फ आप तक खबर पहुचाना चाहते हैं वीडियो के कंटेंट का हम समर्थन नहीं करते आज से करीब साथ साल पहले अफगानिस्तान के पश्चिमी घूर प्रांत में एक महिला और पुरुष को सरेयां सौ कोड़े मारने का मामला खास चर्चा में रहा था दोनों को आपत्ती जनक हालत में पकड़ा गया था और उन्हें इस बात की सजा दी गई थी इस दोरान दरजनों लोग घटना इस्थर पर मौजूद थे और अपने मुबाइल फोन से रिकॉर्डिंग कर रहे थे 1996 से 2001 तक तालिबानी शाशन के दोरान इस तरह की सजा देना तो आम था लेकिन 2022 में उत्तर प्रिदेश के गाजीपुर में आज भी ये सजा दी जाती है ताजा मामले में सोशल मीडिया पर एक वाइरल वीडियो में प्रेमी जोड़े को तालिबानी सजा दी जा रही है यही नहीं सबसे जादा रोंगटे खड़े कर देने वाली बात यह है कि वीडियो में आरोपी शक्स पीडित युफ्ती से थूक चाटने को भी बोल रहा है दरसल यह पूरा मामला गाजीपुर के वहरी अबाद थानत शेत्र के भाला बुज़र्ग ग्राम का है यहां का एक वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है जिसमें एक लड़की की बड़ी बेहरहमी से पिटाई की जा रही है पिटने वाला व्यक्ति लाद घूसो से पहले लड़की को मारता पिटता है और फिर उसके प्रेमी के साथ भी मार पिट करता है उसकी दरिंदगी यहीं तक सीमित नहीं रहती बलकि इस वीडियो में साफ देखा जा सकता है कि मार पिट के दौरान आरोपी डंडे से पीटते हुए प्रेमी और प्रेमिका को थूख चाटने तक को मजबूर कर देता है जानकारी के अनुसार वीडियो में पिटाई करने वाला व्यक्ती ग्राम कर प्रधान बिर्जेश यादव पताया जा रहा है कि पीडित यूवक और युपती इसी काउं के रहने वाले हैं और दोनों का पिछली काफी दिनों से प्रेम प्रसंग चल रहा था दोनों पिडित एक दूसरे से शादी करना चाहते थे लेकिन इसकी जानकारी ग्राम प्रधान को हो गई इसके बाद गुस्ताई प्रधान ने नियम काईदे और कानून को ताग पर लग कर प्रेमी का और प्रेमी को अपने घर बुलाया और ये तालिबानी सज़ा दे डाली वहीं इस मामले पर पुलिस अदिक्षक गाजीपूर ओमवीर सिंह से जब बात की गई तो उन्होंने बताये कि वीडियो की पुस्टी की जा रही है अभी इभी सोचल मीटिया पर एक वीडियो वायरल हो रहा था जिसमें एक विक्ती- एक महिला के साथ अबदर वैवार कर रहा है और कुछ दूख के चाटने की भी बात कर रहा है ये वीडियो थाना बारियाबाद चेत्र का बताया जा रहा है इसकी पुश्टी कराई जा रही है जहां का ये बताया गया है अभी उस बारियाबाद थाने का हाला कि ताजा अपडेट आपको बता देंगी प्रेमी और प्रेमिका को तालिवानी सजा दिये जाने वाले पर पुलिस ने अब एक्शन ले लिया है बहरियवाद पुलिस ने ग्राम प्रधान व्रजेश यादव के खिलाफ मुकदमा दर्श कर लिया है धारा 323, 504, 506, 304 और 509 के तहट मुकदमा दर्श करते हुए आरोपी ग्राम प्रधान को गिरफतार कर लिया गया है